आज इस वीडियो में बात करने वाले एक बड़ी खबर आपको बता दें STET का रिजल्ट होगा जारी। जी हां, आपको बता दें पटना हाईकोर्ट ने किसी भी तरह का रोक नहीं लगाया है। BSEB ने विज्ञप्ति जारी कर ये जो है बड़ी खबर दी है आप तमाम अभ्यर्थियों के लिए। आपको याद होगा कि अभी हाल ही में एक खबर छपी थी कि Bihar STET का रिजल्ट जो है वो जारी नहीं किया जाएगा, माननीय पटना हाईकोर्ट ने रोक लगा दिया है। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पर कि BSEB के द्वारा जो है एक विज्ञप्ति जारी कर कर ये कहा गया है कि STET का जो खबर छपी थी वो जो है गलत खबर था और ऐसा कोई आदेश जो है बिहार बोर्ड को नहीं मिला है और ना ही पटना हाईकोर्ट के द्वारा STET की रिजल्ट पर रोक लगाया गया है। साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं रिजल्ट पर रोक से संबंधित प्रकाशित इस तरह के जो है गलत व झूठी खबर पर जो है अभ्यर्थियों को ध्यान नहीं देने की BSEB ने अपील किया है और समिति आप सभी से जो है सहयोग की कामना करते हैं। तो STET का रिजल्ट प्रकाशन होगा। जी हाँ, आपको बता दें Bihar STET का जो एग्जाम हुआ था इसका जो अभी आपको याद होगा मैथ्स पेपर को लेकर के माननीय पटना हाईकोर्ट में जो केस किया गया था, इसके बाद जो है आपको याद होगा जो ऑर्डर आई है, इसके बाद अब जो है जो खबर छपी थी, इस खबर के छपने के बाद BSEB ने भी कहा है, यहाँ पर देख सकते हैं तेईस दस दो हज़ार बीस को एक खबर छपी थी हिंदुस्तान पेपर में भी, जिसमें कहा गया था कि STET की पुनर्परीक्षा का रिजल्ट प्रकाशन पर कोर्ट ने रोक लगा दी है। जो खबर जो है पूरी तरह से गलत है और भ्रामक है और अभ्यर्थियों से जो है इसमें कहा गया है कि BSEB को इस संबंध में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऐसा कोई जो है दिशा निर्देश नहीं मिला है। दूसरा जो पॉइंट है इसमें देख सकते हैं, इस संबंध में वस्तुस्थिति यह है कि माननीय उच्च न्यायालय द्वारा STET पुनर्परीक्षा के रिजल्ट को जारी करने पर किसी प्रकार का कोई रोक नहीं लगाया गया है और ना ही कोई ऐसा आदेश पारित किया गया है। इसके बावजूद जो है अखबार में STET पुनर्परीक्षा के रिजल्ट पर रोक लगाने के संबंध में इस प्रकार की झूठी और तथ्यहीन खबर का प्रकाशन किया गया है, जो पूरी तरह से गलत है, जिसका कोई सच्चाई से वास्तविकता नहीं है। आप सभी अभ्यर्थियों से जो है जो खबर छपी थी इस पर ध्यान नहीं देने का अपील किया गया है। तो कुल मिलाकर STET का रिजल्ट BSEB जारी करेगा। BSEB का कहना है, उन्होंने जो है ये प्रेस विज्ञप्ति जारी कर ये जानकारी दी है। तो STET का।